प्रमाणीकरण ऐसी प्रक्रिया होती है जिसमें प्रमाणीकरण की एक संस्था होती है जो ये प्रमाणित करती है कि जो हमारा जैविक उत्पादन है वो कुछ नियम, कानून और प्रिंसिपल के आधार पर किया गया है, यानी क्या करना है क्या नहीं करना है। जो जैविक खेती में निमित्त, जैविक खेती में अलाउ की जाती हैं चीज़ें, उनका पालन हुआ है या नहीं हुआ है, ये हमारा प्रमाणीकरण कहलाता है। और जहाँ तक स्टैंडर्ड्स की बात है, मानकों की बात है, भारत सरकार ने अपने मानक पहले से ही बना लिए हैं और उनके आधार पर प्रमाणीकरण की प्रक्रिया की जाती है। जो हमारा थर्ड पार्टी सर्टिफिकेशन है, जिसकी लगभग 20 संस्थाएँ हमारे देश में काम कर रही हैं, ये थोड़ा महंगा होता है और इसमें लगभग 50 से 60 हज़ार प्रति एकड़ के हिसाब से खर्चा आता है। तो जो हमारे सीमांत और लघु किसान हैं वो इसको अपनाने से थोड़ा कतराते हैं, उनको दिक्कत होती है। इस चीज़ को ध्यान में रखते हुए जो national centre of organic farming, राष्ट्रीय जैविक खेती केंद्र है, गाज़ियाबाद में उपस्थित है, उसने पीजीएस शुरू किया है, पार्टिसिपेटरी गारंटी सिस्टम, यानी सहभागिता प्रतिभूति प्रणाली। इसके तहत पांच किसान इकट्ठे हो सकते हैं और साथ में एक ग्रुप होता है जिसमें किसान के साथ साथ उसमें उपभोक्ता भी शामिल हो, कुछ एनजीओज़ को भी ले लिया जाता है, कुछ विपणन करने वाले या या विक्रेता वगैरह शामिल होकर इसको सर्टिफाई करते हैं, प्रमाणीकरण करते हैं। इसकी एक साधारण प्रक्रिया है जिसकी जानकारी आप जो राष्ट्रीय जैविक खेती केंद्र है उससे विस्तार में प्राप्त कर सकते हैं। लेकिन इसका सबसे बड़ा फ़ायदा किसानों का ये है कि इसमें खर्चा कम आता है और घरेलू बाज़ार में कम से कम जैविक पदार्थों की उपलब्धता बढ़ जाएगी। इसमें ज़्यादा से ज़्यादा 300 से 400 रुपये प्रति एकड़ के हिसाब से खर्चा आता है और इसको अपनाकर किसान अधिक से अधिक लाभ अर्जित कर सकते हैं। जैविक खेती के प्रचार प्रसार और अपनाने को लेकर भारत सरकार भी सजग है और काफ़ी लंबे समय से इस ओर सरकार प्रयास कर रही है। सबसे पहले वर्ष 2000 में भारत सरकार ने राष्ट्रीय खेती पर जैविक कार्यक्रम शुरू किया, जिसको national programme of on organic production कहते हैं। फिर वर्ष 2002 में भारत सरकार ने एक ऑर्गेनिक लोगो, जो हमारे खास करके जैविक पदार्थ निर्यात किए जाते हैं, उनके लिए ऑर्गेनिक लोगो भी बना लिया 2002 में। इसके बाद वर्ष 2004 में national centre of organic farming, राष्ट्रीय खेती राष्ट्रीय जैविक खेती केंद्र की स्थापना की, जो गाज़ियाबाद में स्थित है। इसका प्रमुख कार्यक्रम है कि लोगों को, किसानों को और अन्य अन्य स्टेक होल्डर्स को ट्रेनिंग देना, प्रशिक्षण देना, जिससे कि जैविक खेती का अच्छे से प्रचार प्रसार हो सके। साथ ही इसी केंद्र ने आजकल पीजीएस भी बनाए हैं और इसके अलावा भारत सरकार ने अपने स्टैंडर्ड बना लिए हैं, अपने जैविक खेती के मानक बना लिए हैं, जो वर्ष 2005 में बनाए गए थे, प्रकाशित हो चुके हैं और अब पिछले वर्ष उनमें संशोधन भी किया गया है और ये हमारे राष्ट्रीय मानक भी उपलब्ध हैं जैविक खेती के। और ख़ास करके जो वर्तमान वित्तीय वर्ष था उसमें भारत सरकार ने उत्तर पूर्वी राज्यों में जैविक खेती के विकास के लिए 100 करोड़ रुपए की राशि आवंटित की है, जिससे वहाँ पर जैविक खेती का विकास हो रहा है। तो कुल मिलाकर हमने देखा कि जैविक खेती एक ऐसी खेती है जो पर्यावरण प्रिय है। हाँ, शुरुआत में इसमें उत्पादन कम मिलता है, लेकिन अगर हम सही तरीके से फसल चक्रों को अपनाएं, उसमें उचित पोषक तत्व प्रबंधन करें, कीट प्रबंधन पर विशेष बल दें और साथ ही उसका प्रमाणीकरण आजकल जैसे लघु और सीमांत किसान है वो पीजीएस या जो पार्टिसिपेटरी गारंटी सिस्टम है उसके ज़रिए कर सकते हैं और अपने जो उत्पाद है उसका सही से विपणन करें, उसकी सही से मार्केटिंग करें, तो जैविक खेती से चाहू चारों तरफ लाभ ही लाभ होंगे। साथ ही जैविक खेती पर विस्तृत जानकारी के लिए आप कृषि विश्वविद्यालय, अपने संबंधित कृषि विश्वविद्यालय या कृषि विज्ञान केंद्र या जो हमारा राष्ट्रीय जैविक खेती केंद्र है उसके हमारे देश के अनेक हिस्सों में उनके केंद्र उपलब्ध केंद्र मौजूद हैं, वहाँ से आप विस्तृत जानकारी उपलब्ध कर सकते हैं। इसके अलावा और जानकारी आप जो भारत सरकार का एपीडा डिपार्टमेंट है उसकी वेबसाइट से भी आप जानकारी ले ले सकते हैं, जिसका पता है W W W dot A P E D A dot G O V dot in. इससे आप जानकारी ले सकते हैं।